Hello friends, I am Aditya welcoming you all in the online learning platform of BHU Pathshala. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जो बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के सेमेस्टर एग्जाम्स हैं, ऑड सेमेस्टर के एग्जाम्स किस मोड में होंगे, पेपर का फॉर्मेट क्या होगा, क्वेश्चंस किस टाइप्स के होंगे, किस मोड में होगा, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा, इन सब बातों पर हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और इस पीडीएफ का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा, तो आप उसके लिए परेशान नहीं होंगे। ये NOTIFICATION जो है वो 18 दिसंबर को बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी द्वारा जारी करी गई है, डिप्टी रजिस्ट्रार एकेडमिक के द्वारा। इसको हम आइए देखते हैं। यहाँ पे आपको सेशनल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है, तो आप उसके लिए सेशनल के लिए अभी परेशान नहीं होंगे। सेशनल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आपके जो टीचर्स हैं, प्रोफेसर्स हैं, वो आपको पर्सनली भी बताएंगे ईमेल पे, और या फिर आपके जो व्हाट्सअप ग्रुप है उसके माध्यम से, या फिर गूगल मीट पे, जिस भी माध्यम से आपकी क्लासेस चल रही हैं उसके माध्यम से आपको सेशनल से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन वहाँ पे आपके टीचर्स द्वारा दी जाएगी। आप उसके लिए परेशान नहीं होंगे। आइए हम बात करते हैं एग्ज़ाम किस मोड में होंगे। इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे ये है कि सेमेस्टर एग्ज़ाम्स को लेकर के बहुत से लोगों के अंदर डाउट है कि ये एग्ज़ाम किस मोड में होंगे, ऑनलाइन होगा या ऑफलाइन होगा या फिर किस तरीके से होगा। तो आइए हम देखते हैं। सबसे पहले आप यहाँ पे देख लीजिए, ये एग्ज़ाम होगा ऑनलाइन ओपन बुक एग्जामिनेशन होगा, OBE। और ये कौन सा सेमेस्टर की बात करी जा रही है, ODD SEMESTER। ODD SEMESTER यानी कि first semester, third semester, fifth semester, seventh semester and ninth semester की, ठीक है। और कौन से एकेडमिक ईयर की बात की जा रही है, सेशन 2020 टू 2021 की बात करी जा रही है। अब देखिए यहाँ पे पैटर्न ऑफ क्वेश्चन पेपर क्या होगा और ड्यूरेशन ऑफ एग्जामिनेशन, इसको आप देख लीजिए। देखिए यहाँ पे जो पहले से पेपर जो चला आ रहा है, जैसे सेमेस्टर एग्जाम्स हुआ करते थे, वैसे क्वेश्चन का फॉर्मेट नहीं रहेगा। जो क्वेश्चन पेपर है उसका नया फॉर्मेट आ चुका है, वो आप देखिए। ओपन बुक एग्जामिनेशन जो है उसमें 8 क्वेश्चंस will be there, और उसमें से स्टूडेंट्स को यानी जो छात्र हैं उनको 4 क्वेश्चंस करने होंगे, ठीक है। और ये जो पेपर होगा वो 70 मार्क्स का होगा, इसमें 4 क्वेश्चंस होंगे and each questions will have the weightage of 17.5 marks, यानी कि प्रत्येक क्वेश्चन का 17.5 अंक का भारांक होगा, यानी एक क्वेश्चन जो है वो 17.5 अंक का होगा। और वो क्वेश्चंस इस प्रकार से सेट किए जाएंगे कि उनके आंसर्स जो है वो मैक्सिमम 350 शब्दों में, 350 वर्ड्स में आ जाएं, और मैक्सिमम 3 सीट्स ए फोर साइज़ की लगेंगे, उससे अधिक नहीं लगे, ठीक है। ये एक तरीके की फॉर्मेट है क्वेश्चंस की। अब देखिए, अब आगे बात करते हैं कि टाइम ड्यूरेशन क्या होगी एग्जामिनेशन की। तो जो जनरल कैंडिडेट्स हैं, सामान्य विद्यार्थियों के लिए 4 घंटे का पेपर होगा। The paper will be of 4 hours for general candidates. और उसके बाद अगर बात करी जाए, यहाँ पे आप S C, S T and O B C इससे नहीं समझिएगा, सामान्य छात्र की बात करी जा रही है। और दूसरा है 6 आवर्स किसके लिए है, for students having benchmark disability, जो हमारे दिव्यांगजन हैं उनके लिए 6 घंटे का ये पेपर हुआ, ठीक है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको समझ में आई होंगी। अब ये टाइमिंग कब से कब तक है, इसको भी आप बिल्कुल ध्यानपूर्वक समझिए। ये टाइमिंग जो है क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करने से लेकर के उसके बाद आप जब तक पोर्टल पे, जैसे आप क्वेश्चन पेपर डाउनलोड करते हैं उसके बाद अपने आंसर को लिखते हैं और अपने हैंड रिटन आंसर्स को पोर्टल पे अपलोड करते हैं, यानी क्वेश्चन पेपर के डाउनलोडिंग से लेकर के और हैंड रिटर्न जो आंसर शीट आप अपलोड करेंगे उसमें कुल चार घंटे का समय सामान्य विद्यार्थी के द्वारा लिया जाना चाहिए, उससे अधिक समय नहीं लिया जाना चाहिए, ठीक है। और जो बेंचमार्क डिसेबिलिटी है, जो हमारे दिव्यांगजन छात्र हैं, उनके लिए ये ये समय कितना है, सिक्स आवर्स है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ चीज़ें आपको बिल्कुल समझ में आई होंगी। अब आगे बात करते हैं कि जो प्रोजेक्ट्स हैं और बाकी प्रैक्टिकल्स हैं वो किस मोड में होंगे, तो उनके लिए भी ये NOTIFICATION है कि components like projects, dissertations, practicals will be substituted by assignments and viva voce, ठीक है, थ्रू स्काइप और अदर मीटिंग ऐप्स, उसके थ्रू ये हो सकता है, ठीक है। जो प्रैक्टिकल्स हैं और बाकी डिसर्शंस हैं, प्रोजेक्ट्स हैं, ये सब जो है असाइनमेंट के थ्रू और विवा वाइज जो है आपका जो स्काइप या किसी और मीटिंग के ऐप के थ्रू लेकर के इसको कंप्लीट करा जाएगा। तो कुल मिला के मुझे उम्मीद है आपको चीज़ें क्लियर हुई होंगी। जो सबसे बड़ा डाउट था कि एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड में होगा या ऑफलाइन होगा, किस प्रकार होगा, तो ये सब चीज़ें आपको बिल्कुल क्लियर हो गई होंगी। आपका एग्ज़ाम ऑनलाइन मोड में होगा, ओपन एग्जामिनेशन होगा, तो आप इसके लिए बिल्कुल भी परेशान नहीं होंगे। देखिए ये NOTIFICATION जो है वो डिप्टी रजिस्ट्रार के थ्रू आया हुआ है, उनका यहाँ पे साइन है, आपको दिख रहा होगा। तो I hope चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी। और फिर भी कोई डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर कमेंट करके बताइए, आपके सॉल्यूशंस, आपके समस्याओं का समाधान करने का ज़रूर प्रयास किया जाएगा। और फिर इसी के साथ चैनल को लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। आप सभी का बहुत बहुत।